तेरह अप्रैल की श्रोता में आपका स्वागत है। सदा सारी प्राप्तियों से भरपूर होना, तब जाकर ही हम हर्षित चित्त और हर्षित मुख रह सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं, जब भी कोई देवी या देवता की मूर्ति बनाते हैं तो उसमें चेहरा सदा हर्षित दिखाते हैं, आपको पता है। तो आपके इस समय के हर्षित मुख रहने का यादगार चित्रों में भी दिखाते हैं। हर्षित मुख अर्थात सदा सर्व प्राप्तियों से भरपूर। अब प्राप्तियाँ फिजिकल प्राप्तियों की बात नहीं हो रही है, स्पिरिचुअल प्राप्तियों की बात हो रही है, जिसमें कि हमने ज्ञान को इस्तेमाल करके अपने मन को स्टेबल बना लिया है, सुखी, खुश, आनंदमय, प्रेम स्वरूप, शांत स्वरूप बना लिया है, तो उसको कहते हैं प्राप्तियाँ। तो परमात्मा कहते हैं तो आपके इस समय के हर्षित मुख रह, रहने का यादगार चित्रों में भी दिखाते हैं। हर्षित मुख अर्थात सदा सर्व प्राप्तियों से भरपूर। जो भरपूर होता है वही हर्षित रह सकता है। अगर कोई भी अप्राप्ति होगी तो हर्षित नहीं रहेंगे, अगर संतुष्टता नहीं तो हर्षित नहीं रहेंगे, अगर खुशी नहीं तो हर्षित नहीं रहेंगे। कोई कितना भी हर्षित रहने की कोशिश करे, प्राप्तियों से, चीज़ों से, लोगों की वाह वाह सुन करके, बाहर से हंसेंगे लेकिन दिल से नहीं। ये पहचान है। आप तो दिल से मुस्कुराते हो क्योंकि सर्व प्राप्तियों से भरपूर हर्षित चित्त हैं। चेक करना अपने को, हम कितना दिल से मुस्कुराते हैं और कितना हम बाहर से मुस्कुराते हैं। omshanti.